हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने YouTube channel land knowledge में। केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्रालय ने गाजियाबाद से कानपुर तक बनने वाले ग्रीनफील्ड इकोनॉमिक कॉरिडोर को मंजूरी दे दी है। यह कॉरिडोर 380 किलोमीटर लंबा होगा और 2025 तक बनकर तैयार हो जाएगा। इसके बनने के बाद गाजियाबाद, हापुड़ और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के बड़े हिस्से से जुड़े लोगों को यमुना एक्सप्रेसवे पर जाने की जरूरत नहीं होगी। लखनऊ कानपुर एक्सप्रेसवे बनने के बाद दिल्ली से लखनऊ जाने के लिए लोगों को एक नया रास्ता मिल जाएगा। National highway authority of India ने विस्तृत परियोजना रिपोर्ट बनाने की दिशा में काम शुरू कर दिया है। अगले कुछ दिनों में डीपीआर तैयार करने का लक्ष्य रखा गया है। इसके बाद प्रोजेक्ट की मंजूरी लेकर जमीन अधिग्रहण का काम शुरू किया जाएगा। यह काम दिसंबर 2023 तक पूरा होगा और उसके बाद 24 महीने में प्रोजेक्ट बनकर तैयार हो जाएगा। NHAI ने DPR के लिए सलाहकार फर्म नियुक्त करने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। 380 किलोमीटर लंबे इस प्रोजेक्ट को Ghaziabad, Hapur, Kanpur, Unnao greenfield economic corridor का नाम दिया गया है। इस कॉरिडोर के लिए जमीन का अधिग्रहण 8 लेन के एक्सप्रेसवे की तर्ज पर किया जाएगा, लेकिन शुरुआत में सिर्फ 4 लेन की सड़क का निर्माण किया जाएगा। हालांकि अंडरपास, फ्लाईओवर और सर्विस रोड का निर्माण 6 लेन के ग्रीनफील्ड कॉरिडोर की तर्ज पर किया जाएगा। यह कॉरिडोर लखनऊ से कानपुर के बीच बन रहे एक्सप्रेसवे को उन्नाव और कानपुर के बीच में कनेक्ट करेगा, जबकि गाजियाबाद और हापुड़ में मौजूदा मेरठ एक्सप्रेसवे को कनेक्ट करेगा।